भारतीय जनता पार्टी के नेता और राज्यसभा सांसद सुब्रमण्यम स्वामी ने कल मोदी सरकार पर देश की अर्थव्यवस्था गर्क करने का आरोप लगाया था। अब कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पी चिदम्बरम ने भी इस मुद्दे को उठाते हुए केंद्र सरकार को घेरा है। कांग्रेस नेता पी चिदम्बरम ने वित्तीय वर्ष 2020 से 21 के दौरान अर्थव्यवस्था में से सात दशमलव तीन प्रतिशत की गिरावट आने के मामले में चिंता ज़ाहिर की है। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पी चिदम्बरम यूपीए के कार्यकाल में देश के वित्त मंत्री रह चुके हैं। उन्होंने केंद्र सरकार को सलाह देते हुए कहा है कि अगर देश की गिर रही अर्थव्यवस्था को बचाना है तो मोदी सरकार को अपनी गलतियाँ स्वीकार करनी पड़ेगी। इसके साथ साथ विपक्ष और अर्थशास्त्रियों की सलाह पर गौर करना होगा। उन्होंने कहा है कि पिछले चार दशक में वित्त वर्ष 2020 से 21 अर्थव्यवस्था के हिसाब से सबसे अंधकारमय साल है। कोरोना महामारी के दौरान सरकार के आर्थिक कुप्रबंधन की वजह से हालात और बिगड़ चुके हैं। उन्होंने इस मामले में मीडिया से बातचीत के दौरान कहा है कि बीते वित्त वर्ष के दौरान देश की अर्थव्यवस्था में गिरावट दर्ज की जाएगी। इसका अंदाज़ा पहले से ही लगाया जा रहा था और ऐसा ही हुआ है। दरअसल बीते साल जब कोरोना महामारी की पहली लहर धीमी पड़ी तो वित्त मंत्री और मुख्य आर्थिक सलाहकार ने अर्थव्यवस्था के द्वारा पटरी पर आने की बात कही थी। निश्चित तौर पर ही कोरोना महामारी का अर्थव्यवस्था पर व्यापक रूप से असर पड़ा है, लेकिन सरकार की गलत नीतियों के कारण स्थिति और खराब हो चुकी है। माना जा रहा है कि आने वाले वक्त में अगर ऐसा ही चलता रहा तो अर्थव्यवस्था में और ज़्यादा गिरावट आ सकती है। कांग्रेस नेता चिदम्बरम ने कहा कि 2018 से 19 में जीडीपी 140, 3,316 करोड़ थी। 2019 से 20 में यह 145, उनहत्तर हज़ार दो सौ अड़सठ करोड़ रुपए थी और 2020 से 21 में यह घटकर 135, 12,740 करोड़ रुपए हो चुकी है।